मित्रों नमस्कार, दृष्टिकोण के प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आइए मित्रों, हम लोग आधुनिक भारत के इतिहास में कल अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह पढ़े। आज जो हमारा टॉपिक है सामाजिक धार्मिक आंदोलन। आधुनिक भारत के इतिहास में एक महत्वपूर्ण चैप्टर है सामाजिक धार्मिक आंदोलन। और सामाजिक धार्मिक आंदोलन कैसे हुआ या इसे हम पुनर्जागरण आंदोलन कहते हैं, उन्नीसवीं शताब्दी का सामाजिक धार्मिक आंदोलन या इसे पुनर् पुनरुद्धार या पुनर्जागरण आंदोलन के नाम से जाना जाता है। तो आइए देखते हैं कि क्या इसकी पृष्ठभूमि थी, इस पृष्ठभूमि के कारण कौन-कौन से ऐसे कारक थे जो सामाजिक धार्मिक आंदोलन प्रारंभ हुए और इस सामाजिक धार्मिक आंदोलन के प्रमुख कौन-कौन से व्यक्ति थे। तो आइए जानते हैं। आज हमारा जो टॉपिक है सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन। और इन सुधार आंदोलन में सबसे पहले हमें ये जानना है कि ये है क्या, यानी इसे हम पुनर्जागरण या पुनरुद्धार आंदोलन के नाम से जानते हैं, या इसे हम कहते हैं उन्नीसवीं शताब्दी का, उन्नीसवीं शताब्दी का, उन्नीसवीं शताब्दी का पुनरुद्धार आंदोलन। पुनरुद्धार क्या कहते हैं? पुनरुद्धार आंदोलन कहा जाता है। तो आइए हम देखते हैं ये आंदोलन क्यों कहा जाता है, क्या पृष्ठभूमि थी, कौन-कौन से ऐसे, जैसे कल हमने देखा कि क्रांति के बारे में जब हम चर्चा कर रहे थे तो क्रांति आपकी एकाएक नहीं शुरू होती, क्रांति के पीछे कोई ना कोई कारण। इसी प्रकार से जब भी आपका सामाजिक धार्मिक आंदोलन होता है तो सामाजिक धार्मिक आंदोलन के भी कोई ना कोई क्या होते हैं, कारण होते हैं। तो चलिए हम आज देखते हैं सामाजिक धार्मिक आंदोलन, जिसे हम उन्नीसवीं शताब्दी का पुनरुद्धार आंदोलन या पुनर्जागरण आंदोलन के नाम से इसे जानते हैं। पुनः जागरण यानी पुनर् आपका क्या हो गया, जागरण। इसका मतलब ये है कि यानी क्या हमारी आत्मा सोई हुई थी? सोई हुई नहीं। यहाँ पर मुख्य रूप से ये हमें जानना है कि इस समय तक उन्नीसवीं शताब्दी तक आते आते भारतीय समाज में अनेक कुरीतियाँ व्याप्त हो गई थीं, अनेक सामाजिक कुरीतियाँ इस समय तक क्या हो गई थी, व्याप्त हो गई थी। और सामाजिक कुरीतियाँ, जब तक सामाजिक कुरीतियाँ आपकी व्याप्त रहेंगी तब तक प्रगतिशील समाज का निर्माण नहीं हो पाता है। तो यहाँ पर इसको हम ऐसे देख लेते हैं, मौखिक ही समझते हैं कि जब तक आपके समाज में सामाजिक कुरीतियाँ व्याप्त होती हैं तब तक प्रगतिशील समाज की कल्पना हम नहीं कर सकते हैं। और इसी दृष्टिकोण को रखते हुए एक आंदोलन चलाया गया। इन सामाजिक कुरीतियों को दूर करने के लिए विभिन्न व्यक्तियों द्वारा, अनेक पर्सनालिटी जिन्हें हम कहते हैं, द्वारा यहाँ पर एक आंदोलन चलाया गया और जिसे हम पुनर्जागरण आंदोलन या सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के नाम से जानते हैं। यानी इसकी पृष्ठभूमि क्या बनी कि इस समय तक हमारे भारतीय समाज में अनेक कुरीतियाँ व्याप्त थीं और इन्हें दूर करने के लिए, इन्हें नवीन चेतना का विकास करने के लिए, जनता को जागरूक करने के लिए एक आंदोलन चलाया गया, जिसे हम सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन या पुनर्जागरण आंदोलन के नाम से जानते हैं। तो आइए यहाँ पर ये आप तो हम जान लिए, लेकिन किसी भी जागरण आंदोलन के, किसी भी आंदोलन के पीछे कोई ना कोई कारक आपका छिपा होता है, कोई ना कोई आपकी पृष्ठभूमि होती है। तो यहाँ पर भी पुनर्जागरण आंदोलन के पीछे भी एक पृष्ठभूमि थी, पृष्ठभूमि या एक आपका कारक था, और वह कारक कौन था, किन कारणों से, किन कारणों से भारतीयों में चेतना जगी, इन सभी कारणों को यहाँ पर हमें जानना है। तो चलिए हम जैसे कहा, हमने बताया कि 19वीं शताब्दी का यह आंदोलन था, तो इसके पीछे क्या पृष्ठभूमि या क्या कारण था। जैसे इस समय तक, इस समय तक यहाँ पर मुख्य रूप से जानना है कि इस समय तक भारत में, भारत में राजनीतिक एकता स्थापित हो चुकी थी। राजनीतिक एकता क्या हो चुकी थी? स्थापित हो चुकी थी। राजनीतिक एकता स्थापित हो चुकी थी, भले ही वो विदेशी ही प्रकृति हो, चाहे वो विदेशों द्वारा, कोई किसी विदेशी द्वारा ही एकता स्थापित की गई, लेकिन इस समय तक भारत में राजनीतिक एकता स्थापित हो चुकी थी। और भले ही इसकी प्रकृति क्या थी, विदेशी थी, विदेशी कोई शासन कर रहा था, लेकिन भारत में राजनीतिक एकता स्थापित हो चुकी थी। और तब भारतीयों ने विचार किया, ऐसे हमारी कौन सी कमियां थीं जिसके कारण हम एक नहीं हो पाए, और उसी विचार के कारण एक नया विचार जन्म हुआ, अपनी कमियों को दूर किए और एक आंदोलन की यहाँ पर क्या होती है, शुरुआत होती है। तो एक पृष्ठभूमि या एक कारक ये बना कि राजनीतिक एकता स्थापित हो चुकी थी और भारतीय अपनी कमियों को दूर करने का क्या किए, भारतीय अपनी कमी को दूर करने का प्रयास किए, अपनी कमी को दूर करने का प्रयास किए, और उसी दूर करने के प्रयास में ये आंदोलन आपका क्या हुआ, शुरू हुआ। तो चलिए भाई, यहाँ पर एक कारण ये आपका हो गया, इस कारण से ये प्रेरणा मिली। इस पृष्ठभूमि, यही पृष्ठभूमि आपकी क्या होती है, तैयार होती है। अगला है दूसरा, जैसे ये आपका हमें मुख्य रूप से सीधे सीधे तथ्य नहीं, कुछ चीज़ों को हमें जानना चाहिए कि इसके पीछे क्या पृष्ठभूमि थी। और जब हम आधुनिक भारत पढ़ते हैं तो वहाँ पर एक दूसरे से जुड़ी हुई घटनाएँ आपकी होती हैं। तो चलिए दूसरा हम यहाँ पर देखते हैं, दूसरा कारक यहाँ पर क्या था कि अब ये पहले ये अवसर है जब एक बार फिर भारतीय विदेशों के संपर्क में आए। दूसरा कारक क्या बनता है कि पहली बार यहाँ पर अब, अब पहली बार भारतीय क्या हो रहे हैं, भारतीय विदेशी संपर्क में आए, विदेशों के संपर्क में या विदेशी संपर्क में आए। अब यहाँ पर एक चीज़ ये है, जब संपर्क में आए, जब संपर्क में आते हैं, तो संपर्क में आए तब वहाँ की आर्थिक सामाजिक, आर्थिक सामाजिक सामाजिक, आर्थिक सामाजिक औद्योगिक स्थिति का इन्हें ज्ञान हुआ। औद्योगिक स्थिति का भारतीयों को क्या हुआ, औद्योगिक स्थिति का, औद्योगिक स्थिति का ज्ञान प्राप्त हुआ, ज्ञान प्राप्त हुआ। और जब औद्योगिक स्थिति का ज्ञान प्राप्त हुआ तब अपने में सुधार करने का प्रयास किए और वही सुधार आंदोलन के नाम से ये जाना गया। तो अपने में फिर जब प्राप्त हुआ तो अपने में सुधार करने का प्रयास किए, अपने में सुधार करने का प्रयास किए, सुधार करने का प्रयास किए। तो ये हो गया दूसरी पृष्ठभूमि आपकी ये बनी, प्रयास किए। अगला हमें क्या जानना है, अंग्रेजी भाषा ने भी पुनर्जागरण आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अंग्रेजी भाषा, चलिए भाई, अंग्रेजी भाषा ने कैसे हम भारतीयों को जागरूक किया ये हमें जानना है। अंग्रेजी भाषा की भी पुनर्जागरण आंदोलन में भूमिका थी। क्या भूमिका थी कि हम जानते हैं कि 1813 ईस्वी का जब अधिनियम आपका पारित हुआ था तो उसी समय एक लाख रुपए शिक्षा पर व्यय करने का प्रावधान किया गया था। और उस समय जब लॉर्ड मैकाले ने शिक्षा का माध्यम क्या निर्धारित किया था, अंग्रेजी। जब भारतीय अंग्रेजी पढ़ लिए, जब भारतीय क्या किए, अंग्रेजी शिक्षा जान लिए, अंग्रेजी शिक्षा यानी अंग्रेजी को समझ गए, अंग्रेजी से शिक्षित हो गए, तब भारतीय क्या किए, विदेशी, जो भी विदेशी हैं, जैसे आपका गैरीबाल्डी, रूसो, मैजनी की जीवनियों का अध्ययन किए। यहाँ पर मुख्य रूप से आपको क्या जानना है, अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त करने के बाद, अंग्रेजी शिक्षा प्राप्त करने के बाद, शिक्षा प्राप्त करने के बाद।
करने के बाद मैज़िनी, गैरीबाल्डी गैरीबाल्डी और रूसो की जीवनियों का अध्ययन किए। रूसो की जीवनियों का क्या किए? अध्ययन किए। रूसो की जीवनियों का अध्ययन किए और सामाजिक यानी स्वतंत्रता, भ्रातृत्व यानी बंधुत्व, राजनीतिक एकता की भावना का इनमें क्या हुआ? विकास हुआ। तो इस प्रकार से हमने देखा कि अंग्रेजी भाषा ने भी भारतीयों को क्या किया? भारतीयों को चेतना जगाने में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह किया। जब हम अंग्रेजी जाने तो दूसरे देश के जो महत्वपूर्ण आपके दार्शनिक थे, इनकी जीवनियों को हमने जाना, इनके विचार को हम जाने और हम अपनी कमियों को वहाँ पर देखें कि क्या हमारी कमियाँ थीं, किस कारण से हम पिछड़ते जा रहे हैं। तो यहीं पर इनकी जीवनियों का अध्ययन करने के बाद भारतीयों में चेतना का क्या हुआ? विकास हुआ। एक कारण आपका ये हुआ। इसी प्रकार से आगे हम देखते हैं, अगला एक कारण आपका बनता है जब विदेशियों द्वारा भारतीय ग्रंथों की सराहना की गई। कब की गई? जैसे आपका नाम एक है William Jones, William William Jones, Max Muller, Max Muller, Wilkins, Wilkins, Max Muller, Wilkins. अब इन्होंने क्या किया, इन लोगों ने क्या किया, भारतीय ग्रंथों का, जैसे हमारा भगवत गीता, पुराण आदि का अंग्रेजी में अनुवाद किया। जब भारतीय ग्रंथों का अंग्रेजी में अनुवाद किया और इन्हें विश्व के श्रेष्ठ ग्रंथों में इन्होंने इनकी तुलना किया, तब भारतीयों को अपनी चेतना का चेतना का विकास हुआ कि हमारे जो ग्रंथ हैं वो क्या हैं, श्रेष्ठ हैं और हमें अपनी परंपरागत नीतियों में कुछ सुधार करके आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि हमारी सभ्यता और संस्कृत विश्व के से क्या है, श्रेष्ठ है। ऐसा कौन कह रहा है? ऐसा विदेशी कह रहे हैं। इसलिए भारतीयों में चेतना का क्या हुआ, विकास हुआ। यानी William Jones, Max Muller, Wilkins द्वारा जो भारतीय ग्रंथों का अंग्रेजी में अनुवाद किया गया, भारतीय ग्रंथों का क्या किया गया, का अंग्रेजी में अनुवाद किया गया और ग्रंथों की सराहना की गई। अंग्रेजी में अनुवाद किया गया और भारतीय ग्रंथों की सराहना की गई। भारतीय ग्रंथों की क्या की गई? सराहना की गई। इससे भारतीयों में चेतना का विकास हुआ कि हमारी जो व्यवस्था है वो श्रेष्ठ है। तो इस प्रकार से ये आपके पृष्ठभूमि बनता है पुनर्जागरण आंदोलन का। अगली पृष्ठभूमि समाचार पत्र और पत्रिकाओं की भी महत्वपूर्ण भूमिका थी। आगे हम देखते हैं, जैसे आपके समाचार पत्र हैं, समाचार पत्र आपके हो गए, पत्रिकाएं हो गई, पत्रिका पत्रिका, रेल व्यवस्था, रेल, डाक, तार, डाक, तार, ये सब व्यवस्था। जब रेल व्यवस्था तो हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंच रहे हैं, दूसरे क्षेत्र की स्थितियों का अवलोकन कर रहे हैं। डाक व्यवस्था, तार व्यवस्था, ये सभी व्यवस्था आपकी क्या है, भारतीयों में चेतना जाग-, जगाने का कार्य किया। भारतीयों में क्या किया भाई, भारतीयों को प्रेरित किया, भारतीयों को प्रेरित किया और प्रेरित किया और पुनर्जागरण आंदोलन प्रारंभ हुआ। पुनर्जागरण आंदोलन आपका क्या हुआ, प्रारंभ हुआ। तो यहाँ पर ये सभी पृष्ठभूमि थी पुनर्जागरण आंदोलन प्रारंभ करने की। अब आगे यहाँ पर हम देखते हैं एक चीज़ और, दो आपकी प्लेटें आपकी होती हैं, एक वैचारिक होता है और एक सांस्कृतिक होता है। जब वैचारिक और सांस्कृतिक प्लेटें, विचारधाराएं या प्लेटें आपस में मिलती हैं तो नई ऊर्जा लिए हुए एक नवीन विचारधारा का क्या होता है, जन्म होता है। इतिहास हमारा इसका गवाह है कि जैसे आपने देखा कि इसी प्रकार से जब पहली बार हमने क्या कहा कि जब वैचारिक और सांस्कृतिक प्लेटें आपस में मिलती हैं, वैचारिक और सांस्कृतिक प्लेटें आपस में मिलती हैं, सांस्कृतिक प्लेट आपस में आपस में मिलती हैं, आपस में मिलती हैं तो एक नई विचारधारा का मिलती हैं तो नई विचारधारा का जन्म होता है। तो ऊर्जा लिए एक नई विचारधारा का जन्म होता है, ऊर्जा लिए नवीन विचारधारा का जन्म होता है। यहाँ पर आपको समझना है कि नवीन विचारधारा का जन्म हुआ और इस तरह की विचारधारा आप देख सकते हैं। इतिहास इसका जैसे हमने कहा गवाह है, तो इतिहास गवाह है। जैसे आपका जब छठी शताब्दी ईसा पूर्व आपको याद होगा, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में, ईसा पूर्व में जब आस्तिक और नास्तिक प्लेटें आपस में मिली, आस्तिक और नास्तिक प्लेटें आपस में क्या हुई, टकराई, तब छठी शताब्दी ईसा पूर्व का धार्मिक सुधार आंदोलन आपका प्रारंभ हुआ था। कब? जब एक आस्तिक प्लेट ये बन गई और दूसरी आपकी क्या बन गई? नास्तिक प्लेट बन गई और दोनों जब आपस में टकराई तो एक नवीन विचारधारा का क्या हुआ? जन्म हुआ, जिसे छठी शताब्दी का धार्मिक सुधार आंदोलन के नाम से जाना जाता है। आपको याद होगा, इसी समय बौद्ध धर्म, जैन धर्म सहित तिरसठ संप्रदायों का क्या हुआ था? उदय हुआ था। तो क्या क्या कारण था? वैदिक कर्मकांडी व्यवस्था से लोग उब गए और उसी समय एक अहिंसावादी आपके धर्म, यानी बौद्ध, जैन आदि आपके जब आए तो उसी से क्या हुआ? एक नवीन विचारधारा, जिसे छठी शताब्दी ईसा पूर्व का धार्मिक सुधार आंदोलन कहा जाता है। इसी प्रकार की स्थितियाँ आपकी आती हैं जब इस्लाम जब इस्लाम विचारधारा, यानी इस्लाम प्लेट आपकी किससे मिलती है? इस्लाम की प्लेट आपकी टकराती है किससे? जब आपकी टकराती है हिंदू धर्म से, हिंदू धर्म से। तो इस समय जब दोनों प्लेटें आपस में टकराती हैं तो एक नवीन विचारधारा लिए भक्ति और सूफी आंदोलन होते हैं। भक्ति और कौन होते हैं? भक्ति और सूफी आंदोलन की शुरुआत होती है। आप मध्यकाल में आप पढ़ते हैं कि भक्त और सूफी आंदोलन आपके शुरू हुए थे। भक्ति और सूफी आंदोलन, यानी जब दो विचार आपस में मिलते हैं तो एक नवीन विचारधारा का क्या होता है? जन्म होता है। और इसी नवीन विचारधारा में एक भक्ति और सूफी आंदोलन आपका शुरू हुआ। कब? जब इस्लाम की विचारधारा और सनातन हिंदू धर्म की विचारधारा आपस में मिली तो एक नवीन ऊर्जा लिए, एक नवीन नवीन चेतना जागृत हुई, जिसे भक्ति और सूफी आंदोलन के नाम से हम जानते हैं। और इसी प्रकार से जब ईसाई आपकी, ईसाई धर्म आपका इस समय आ गया और ईसाई से आपका सनातन धर्म से आपकी जब मुलाकात होती है तो अब इससे एक नई विचारधारा जन्म ली, जिसे हम उन्नीसवीं शताब्दी का, उन्नीसवीं शताब्दी का सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के नाम से जानते हैं। सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन के नाम से इसे जाना जाता है। देखिए, जैसे हमने कहा, इतिहास हमें सिखाता है, इतिहास हमें सिखाता है, इतिहास हमें कुछ देता है। तो यही है कि जब इसे जानने के लिए हम यहाँ तक जान लिए कि इसके पहले भी इतिहास अपने आप को दोहराता है और ये दोहराया कि जब जब दो विचार आपस में मिले तब एक नवीन विचारधारा का जन्म हुआ और उसी का परिणाम है कि ये नवीन विचारधारा के रूप में आपका उन्नीसवीं शताब्दी का सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन की क्या होती है, शुरुआत होती है। अब सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन को हम तीन चरणों में मुख्य रूप से बांटकर अध्ययन करते हैं।
कितने चरण में? तीन चरण में बांटकर अध्ययन करते हैं। तीन चरण में क्या करते हैं? बांटकर अध्ययन करते हैं। तो चलिए भाई, तीन चरण में बांटकर अध्ययन करते हैं तो वो कौन कौन से ऐसे चरण हैं? जैसे आपका एक चरण आपका पहला चरण हो जाएगा। आपका पहला चरण पहला चरण आपका जब शुरू होगा, पहले चरण में भारतीय अपने को एक समान लाने का क्या करते हैं? प्रयास करते हैं। यानी हम कह सकते हैं कि पहले चरण में समानता के लिए संघर्ष होता है। समानता के लिए क्या होता है? समानता के लिए संघर्ष होता है। और इस दौरान आपके समानता के लिए जो संघर्ष होता है, इस दौरान आपके आते हैं राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय आपके आते हैं। राम मोहन राय होंगे। राजा राम मोहन राय, धोधव केशव कर्वे, धोधव केशव कर्वे, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ईश्वर चंद्र विद्यासागर। यानी लेकिन इसमें मुख्य भूमिका किसकी है? राजा राम मोहन राय की। यानी इस समय तक प्रथम चरण में धार्मिक सुधार आंदोलन में विश्व की सभ्यता और संस्कृत को से अपने को समान लाने का प्रयास करते हैं, किसी प्रकार का विरोध नहीं करते, बल्कि अंग्रेजी माध्यम से या आप अन्य शिक्षा के माध्यम से हम विश्व की जो हमारी समस्याएँ हैं, कुरीतियों, उनको दूर करके हम एक समान लाने का इस काल में क्या किया जाता है, प्रयास किया जाता है। चलिए दूसरा चरण जो आपका शुरू होता है, दूसरा चरण जो आपका होगा, दूसरे चरण में हम किसका देखेंगे? दूसरे चरण में जैसे यहाँ पर हमने लिखा कि समानता के लिए संघर्ष हुआ पहले चरण में, और दूसरे चरण में श्रेष्ठता के लिए संघर्ष हुआ। श्रेष्ठता के लिए क्या किया गया? श्रेष्ठता के लिए संघर्ष हुआ, और श्रेष्ठता के लिए संघर्ष हुआ। और इस समय प्रमुख इनमें कौन थे? इनमें प्रमुख थे आपके स्वामी विवेकानंद, अरे स्वामी दयानंद सरस्वती। कौन हुए? स्वामी दयानंद सरस्वती होते हैं। दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती। और ये अपने को या अपनी व्यवस्था को विश्व की व्यवस्था से श्रेष्ठ मानते हैं और कहते हैं वेदों की ओर लौटो, जो हमारी पुरानी व्यवस्था है वो विश्व की अन्य व्यवस्था से क्या है? श्रेष्ठ है। हाँ, उसमें व्याप्त जो आपकी कुरीतियां हैं उनको दूर कर लिया जाए तो हमारी व्यवस्था विश्व की व्यवस्था से क्या है? श्रेष्ठ है। ऐसा किसने कहा? स्वामी दया।
चरण में हम किनको देखते हैं? दूसरे चरण में हम स्वामी दयानंद सरस्वती इसमें मुख्य आपके हो गए। अगला है तीसरा चरण जो आपका शुरू होता है, तीसरा चरण, और तीसरे चरण में आपके यहाँ पर वैश्विक सर्व सर्वोच्चता के लिए संघर्ष, वैश्विक सर्वोच्चता के लिए संघर्ष होता है यहाँ पर, और संघर्ष, और यहाँ पर भाई, और ये जो तीसरा चरण है, भारत को विश्व गुरु की उपाधि दे देता है। भारत को क्या मिल जाता है? विश्व गुरु की उपाधि मिल जाती है, और ये दिलाने वाले विश्व गुरु की क्या मिल जाती है? उपाधि मिल जाती है। और ये उपाधि दिलाने वाले आपके कौन होते हैं? स्वामी स्वामी विवेकानंद मिल जाती है। और इसमें मुख्य भूमिका किनकी है? स्वामी विवेकानंद की, स्वामी विवेकानंद। और इन्हीं में बीच बीच में जो अन्य भी आपके सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन है उनको भी हम देख लेते हैं, लेकिन ये मुख्य रूप से तीन चरण है आपका। तीन चरण में एक हमने देखा समानता के लिए संघर्ष, दूसरा आपका हुआ श्रेष्ठता के लिए संघर्ष, और तीसरा जो चरण था वैश्विक सर्वोच्चता के लिए संघर्ष हुआ। और इसमें होते हैं आपके स्वामी विवेकानंद, जो भारत को विश्व गुरु की उपाधि दिलाने में क्या हो जाते हैं, सफल हो जाते हैं। प्रथम विश्व धर्म सम्मेलन में भाग लेते हैं और भारत को विश्व गुरु की उपाधि दिलाते हैं। तो इस प्रकार से ये है सामाजिक धार्मिक आंदोलन के तीन चरण। और यहाँ पर आज हम पहले चरण को पहले देखते हैं। तो सबसे पहले पहले चरण में हमने देखा कि इनको राजा राम मोहन राय को, राजा राम मोहन राय। अब यहाँ भी इसके पहले की भी जो चीज़ें थी वहाँ भी आपके कुछ जो तथ्य थे। अब आगे हम यहाँ पर देखते हैं राजा राम मोहन राय को। और राजा राम मोहन राय के जन्म की अगर बात किया जाए तो इनका जन्म आपका कहाँ हुआ? जन्म आपका इनका हुआ सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी, मई सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी, राधानगर आपका है, राधानगर बंगाल में इनका क्या हुआ? जन्म हुआ। राधानगर बंगाल में इनका क्या होता है? जन्म होता है सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी, मई सत्रह बहत्तर ईस्वी राधानगर बंगाल में इनका जन्म हुआ। आगे हम यहाँ पर देखते हैं राजा राम मोहन राय की जो मूल प्रेरणा थी वो आपकी क्या थी? ये इन्होंने सती प्रथा, सती प्रथा, सती प्रथा, बाल विवाह, बाल विवाह, और मूर्ति पूजा का क्या किया? विरोध किया। मूर्ति पूजा का, मूर्ति पूजा का विरोध किया। मूर्ति पूजा का इन्होंने क्या किया? विरोध किया। अब देखिए, यहाँ पर प्रारंभ में जैसे हमने जाना कि इनका जन्म आपका कहाँ हुआ? बहत्तर में राधानगर बंगाल में जन्म हुआ। इनकी मूल भावना क्या थी? सती प्रथा, बाल विवाह, मूर्ति पूजा का इन्होंने क्या किया? विरोध किया। और इसी मूर्ति पूजा को लेकर, ये मूर्ति पूजा जो आपका था, मूर्ति पूजा को लेकर, मूर्ति पूजा के संदर्भ में, के संदर्भ में पिता से विवाद हो जाता है इनका। पिता से क्या होता है? विवाद। और ये नेपाल चले जाते हैं। पिता पिता से विवाद होता है और कहाँ चले जाते हैं? नेपाल। नेपाल यहाँ पर पहुँचे नेपाल और नेपाल में बौद्ध शिक्षा का, बौद्ध दर्शन का ज्ञान प्राप्त किया इन्होंने। बौद्ध दर्शन का क्या किए? ज्ञान प्राप्त किए। ये होता है कि किस बात को लेकर इनके अपने पिता से विवाद होता है तो ये मूर्ति पूजा को लेकर इनका विवाद होता है और ये कहाँ चले जाते हैं? नेपाल चले जाते हैं और यहाँ पर बौद्ध दर्शन का क्या करते हैं? ज्ञान प्राप्त करते हैं। पिता की मृत्यु के बाद 1803 ईस्वी में 1803 ईस्वी में वापस आते हैं। वापस आते हैं, कब आते हैं? 1803 ईस्वी में वापस आते हैं और जॉन डिग्बी ने इन्हें अपना दीवान नियुक्त कर लेते हैं। जॉन डिग्बी इन्हें क्या करते हैं? जॉन डिग्बी अपना दीवान नियुक्त करते हैं, दीवान नियुक्त करते हैं। ये हो गया आपका किसके दीवान नियुक्त हुए? ये दीवान नियुक्त करते हैं। तो जॉन डिग्बी के क्या बन गए भाई? दीवान भी नियुक्त हो गए। आगे इन्होंने जिनका जो पहला आपका लेख प्रकाशित हुआ, तोहफत उल मुहदीन, तोहफत उल मोहदीन, ये इनका पहला लेख आपका प्रकाशित हुआ, तोहफत उल मोहदीन। इसका मतलब होता है, कई बार ये प्रश्न आपका पूछा गया है, एकेश्वरवादियों का इतिहास, एकेश्वरवादियों का इतिहास। ये आपका हो गया तोहफत उल मुहद्दीन पहला लेख, और जिसमें मूर्ति पूजा का क्या किया गया है? खंडन किया गया है। मूर्ति पूजा का क्या किया गया है? मूर्ति पूजा का खंडन किया गया है। एक एक बातों को यहाँ पर हमें जानना है। मूर्ति पूजा का खंडन किया गया, ये हो गया आपका तोहफतुल मुहद्दीन, ये आपका है लेख प्रकाशित हुआ और जिसमें मूर्ति पूजा का खंडन किया गया है।
अगला है precept of Jesus, precepts of Jesus, Jesus इनका अगला लेख है प्रीसेप्ट्स ऑफ जीसस, जिसमें ईसाई धर्म, ईसाई धर्म, ईसाई धर्म, ईसाई धर्म में पिता पुत्र, पिता पुत्र परमात्मा, पिता पुत्र परमात्मा की कहानियां जो आपकी यहाँ पर बहुत सुनाई गई हैं, इन कहानियों का इसमें क्या किया गया है? विरोध किया गया है। कहानियों का विरोध किया गया है, यानी ईसाई धर्म का भी इन्होंने विरोध किया, विरोध किया गया है। ये हो गया आपका दो लेख इनके प्रकाशित हुए। एक किस पर प्रहार कर रहे हैं? ईसाई धर्म पर प्रहार किया गया, और दूसरा किस पर? मूर्ति पूजा पर विरोध किया गया। अगला यहाँ पर ये है, इसी प्रकार से राजा राम मोहन राय को कहा जाता है बहुभाषाविद, बहुभाषाविद, इन्हें बहुभाषाविद कहा जाता है। बहुभाषाविद इन्हें क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये कई भाषाओं के क्या थे? कई भाषाओं के ज्ञाता थे, कई भाषाओं के ज्ञाता थे। जैसे बंगाली तो है ही है इनका, बंगाली है, लैटिन है आपका, हिब्रू है आपका, अंग्रेजी है, इस प्रकार से ये कई भाषाओं के क्या थे, फारसी है आपका, कई भाषाओं के ये क्या थे, ज्ञाता थे, इसलिए इन्हें बहुभाषाविद कहा गया। ये सब राजा राम मोहन राय की विशेषता है भाई। राजा राम मोहन राय यहाँ पर हमने लिखा, और यहीं पर इन्हें नव प्रभात का तारा लिख सकते हैं। इन्हें क्या कहते हैं? नव प्रभात का तारा, आधुनिक भारत का, आधुनिक भारत का पिता, आधुनिक भारत का पिता, पुनर्जागरण के अग्रदूत, पुनर्जागरण के क्या थे? पुनर्जागरण के अग्रदूत, इन सभी नामों से इन्हें क्या है, संबोधित किया गया। नव प्रभात का तारा, आधुनिक भारत का पिता, पुनर्जागरण के अग्रदूत आदि नामों से इन्हें क्या किया गया, संबोधित किया गया। तो यहाँ पर इसको हमने लिख दिया भाई, ये आपके पुनर्जागरण के अग्रदूत हो गए। नव आधुनिक भारत का इन्हें पिता कहा गया, नव प्रभात का इन्हें क्या कहा गया, तारा कहा गया। यह बहुभाषाविद थे, अनेक भाषाओं के ये क्या थे, ज्ञाता थे। आगे हम चलते हैं, आगे जो इनके क्रियाकलाप हैं, आगे हम ये देखते हैं कि राजा राम मोहन राय ने राजा राम मोहन राय ने 1815 ईस्वी में 1815 ईस्वी में आत्मीय सभा की स्थापना किया। किसकी सभा की? आत्मीय सभा की स्थापना किया गया। आत्मीय सभा की क्या की? स्थापना की। आत्मीय सभा की स्थापना किए गए, किए। और इसमें भी एकेश्वरवाद पर आपका क्या किया गया? जोर दिया गया। आत्मीय सभा की स्थापना 1815 ईस्वी में और 1817 ईस्वी में 1817 ईस्वी में डच घड़ी साज, डच कई बार ये आपका इस तरह भी पूछा गया, डच घड़ी साज डेविड हेयर के सहयोग से, डेविड हेयर के सहयोग से के सहयोग से इन्होंने क्या किया? डेविड हेयर के सहयोग से कोलकाता में कोलकाता में हिंदू कॉलेज की स्थापना किया। कोलकाता में इन्होंने क्या किया? हिंदू कॉलेज की स्थापना किया। हिंदू कॉलेज की स्थापना। तो हिंदू कॉलेज की ये क्या करते हैं? स्थापना करते हैं 1817 ईस्वी में हिंदू कॉलेज की स्थापना। ये दो आपके तथ्य यहाँ पर हो गए। हिंदू कॉलेज की स्थापना इन्होंने कब किया? 1817 ईस्वी में। और इसी प्रकार से 1821 ईस्वी में यून, कोलकाता में यूनिटेरियन कमेटी 1821 ईस्वी में कोलकाता में कोलकाता में यूनिटेरियन कमेटी यूनिटेरियन कमेटी आपकी ये क्या करते हैं? कमेटी का गठन करते हैं, गठन करते हैं। तो ये हो गया आपका यूनिटेरियन कमेटी का ये गठन कर दिए। और 1825 ईस्वी में वेदांत कॉलेज की स्थापना की। 1825 ईस्वी में ईस्वी में वेदांत कॉलेज की इन्होंने क्या किया भाई? स्थापना किया। वेदांत कॉलेज की स्थापना। तो इस प्रकार से ये अब उनके कार्य होते जा रहे हैं कि स्थापना किया 1825 ईस्वी में। अब आगे हमें ये जानना है कि राजा राम मोहन राय ने, राजा राम मोहन राय ने चंद्रशेखर चक्रवर्ती।
चंद्र, राजा राम मोहन राय ने एक समाज आपका बनाया, जिसे हम कहते हैं ब्रह्म समाज, जो सबसे ज़्यादा आपका प्रसिद्ध है। सभी प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। ब्रह्म समाज ब्रह्म समाज की इन्होंने क्या किया? स्थापना किया। तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने कब किया? ब्रह्म समाज की इन्होंने क्या किया? स्थापना। और इसकी स्थापना आपकी होती है तीस अगस्त 1828 ईस्वी। 20 अगस्त 1828 ईस्वी में इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना। और इसका उद्देश्य क्या है? इस इस समाज का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है, इसका आपका उद्देश्य है राजा राम मोहन राय के विचारों के अनुसार भारतीय समाज में व्याप्त कुरूपियों को, कुरीतियों को क्या करना? दूर करना। ठीक है? राजा राम मोहन राय के विचार के अनुसार, राजा राम मोहन राय के विचार के अनुसार, जैसे अब कुछ विचार इनके हम जान लिए, तो विचार राजा राम मोहन राय के विचार के अनुसार, विचार के अनुसार समाज में व्याप्त कुरीतियों को दूर करना, समाज में व्याप्त कुरीतियों को क्या करना है? दूर करना है, व्याप्त कुरीतियों को दूर करना, यही इसका क्या है? उद्देश्य है, कुरीतियों को दूर करना, दूर करना है। किसका उद्देश्य है? ब्रह्म समाज का क्या है? उद्देश्य है। तो ताराचंद्र चक्रवर्ती और चंद्रशेखर राव, प्रेरणा आपका किसने प्रेरणा दिया, किसने आग्रह किया? तो ताराचंद्र चक्रवर्ती, चक्रवर्ती और चंद्रशेखर, चंद्रशेखर से इन्हें ने इन्होंने राजा राम मोहन राय को क्या किया? प्रेरित किया एक समाज स्थापित करने की, और इन्हीं से आपका ये समाज क्या हुआ? स्थापित हुआ। और स्थापना किसने किया? राजा राम मोहन राय ने। कई बार ये प्रश्न आपसे पूछा गया है कि ब्रह्म समाज, ये आपका प्रश्न बन सकता है, ये मूल मूल प्रेरणा किसकी थी, किसकी प्रेरणा से, किससे प्रेरित, किस, किसने प्रेरित किया था? तो आपका ये है ताराचंद चक्रवर्ती और आपके कौन हो गए? चंद्रशेखर। और इन्होंने प्रेरित किया और राजा राम मोहन राय ने एक ब्रह्म समाज की क्या किया? स्थापना किया। और इस समाज का उद्देश्य क्या है? समाज में व्याप्त कुरीतियों को दूर करना।
उस समय सबसे बड़ी समस्या थी क्या? उस समय सबसे बड़ी समस्या थी सती प्रथा की। कौन समस्या थी? सती प्रथा। और सती प्रथा कहते हैं कि राजा राम मोहन राय की बड़े भाई की पत्नी यानी भाभी जिन्हें हम कहते हैं, और ये जो है इन्हें सती होना पड़ा और इसी से इनकी आत्मा बहुत क्या होती है, दुखी होती है। और इन्होंने क्या किया कि सती प्रथा को समाप्त करने का बीड़ा उठाया और उस समय हमारे देश में governor general Lord William Bentinck थे और उन्होंने अठारह ईस्वी में, अठारह ईस्वी में राजा अठारह ईस्वी में सती प्रथा का क्या किया, अंत किया। उनतीस ईस्वी में सती प्रथा अब की क्या होती है, समाप्त किया गया। सती प्रथा को समाप्त किया गया। कई बार ये आपका प्रश्न पूछा गया कि सती प्रथा को समाप्त किया गया और इसमें मुख्य योगदान किसका है? योगदान जब आपका पूछता है तो योगदान आपका होता है राजा राम मोहन राय का। राजा राम मोहन राय की इसमें मुख्य भूमिका होती है या योगदान किसका होता है? राजा राम मोहन राय का। ये थे इनके प्रारंभिक आत्मीय सभा। फिर आपका डच घड़ी साल डेविड हेयर के सहयोग से हिंदू कॉलेज आपकी स्थापना किए। कोलकाता यूनिटेरियन कमेटी आपकी गठित हुई। 25 में आपका इनका 25 में वेदांत कॉलेज आपका इनका बना, वेदांत कॉलेज। फिर ब्रह्म समाज की इन्होंने स्थापना किया 20 अगस्त 1828। किसने इनको प्रेरित किया? ताराचंद चक्रवर्ती और चंद्रशेखर राव ने इन्हें क्या किया, प्रेरित किया। और अठारह ईस्वी में इन्हीं के प्रयास से सती प्रथा समाप्त हुआ। उस समय governor general Lord William Bentinck थे। कोई दिक्कत? आगे चला जाए भाई, आगे हम लोग बढ़ते हैं। राजा राम मोहन राय के अन्य भी कार्य हैं, जैसे आगे हम बढ़ते हैं ये देखते हैं कि राजा राम मोहन राय को पत्रकारिता का पत्रकारिता का क्या कहते हैं? पत्रकारिता का अग्रदूत कहते हैं। अग्रदूत कहते हैं। इन्हें पत्रकारिता का क्या कहते हैं? अग्रदूत कहते हैं। तो पत्रकारिता का अग्रदूत कहेंगे, इसका मतलब इन्होंने कई समाचार पत्रों का क्या किया, प्रकाशन किया। जैसे पत्रकारिता का अग्रदूत कहते हैं इन्होंने बंगाली में, बंगाली व्याकरण का पहले तो संकलन किया। बंगाली व्याकरण का इन्होंने क्या किया, संकलन किया। दूसरा हम बंगाली में इन्होंने, बंगाली में संवाद कौमुदी, बंगाली में इन्होंने क्या, संवाद कौमुदी।
फारसी में इन्होंने, फारसी में इन्होंने क्या किया भाई? मिरातुल अखबार। फारसी में मिरातुल अखबार मिरातुल अखबार अखबार। और अंग्रेजी में ब्राह्मणिकल मैगजीन, अंग्रेजी में इन्होंने ब्राह्मणिकल मैगजीन का इन्होंने क्या किया? संपादन किया। ब्रह्मनिकल मैगजीन का इन्होंने क्या किया? संपादन किया। तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि अंग्रेजी में ब्रह्मनिकल मैगजीन का, फारसी में मिरातुल अखबार का और बंगाली में संवाद कौमुदी का इन्होंने क्या किया? प्रकाशन किया। और इन्हें इन्हें पत्रकारिता का क्या कहते हैं? अग्रदूत कहा जाता है। ये हो गए तीन समाचार पत्र हैं। बंगाली में इन्हें, इन्होंने संवाद कौमुदी, फारसी में मिरातुल अखबार और अंग्रेजी में ब्रह्मनिकल मैगजीन का इन्होंने क्या किया? प्रकाशन किया। इनकी दो पुस्तकें आपकी हैं। दो पुस्तक हैं ईसा के नीति वचन। पुस्तक यहाँ पर जान लेते हैं। पुस्तक आपके हैं ईसा ईसा के नीति वचन नीति वचन, शांति और खुशहाली, शांति और खुशहाली। एक आपकी ये हो गई खुशहाली। और दूसरा हो गया हिंदू उत्तराधिकार नियम। हिंदू हिंदू उत्तरा, उत्तराधिकार, हिंदू उत्तराधिकार नियम। इनकी दो प्रसिद्ध ये क्या हैं? दो प्रसिद्ध पुस्तक हैं। दो प्रसिद्ध आपकी क्या हैं? पुस्तक हैं। तो ये हो गया आपका दो प्रसिद्ध पुस्तक। अब आगे हमें देखते हैं कि 1830 ईस्वी का एक समय आता है। कब का समय आता है? 1830 ईस्वी। और 1830 ईस्वी में एक आपके अकबर द्वितीय होते हैं। अकबर द्वितीय के किसी कार्य से इन्हें जाना पड़ता है कहाँ पर? इंग्लैंड। यह प्रश्न आपसे पूछा गया है किसके कार्य से? अकबर द्वितीय के कार्य से, आपके पेंशन के कार्य से कार्य से कहाँ पहुँचते हैं? इंग्लैंड जाते हैं, इंग्लैंड जाते हैं। और इन्हीं द्वारा, इन्हीं अकबर द्वितीय द्वारा इन्हें राजा की क्या दी जाती है? राजा की उपाधि दी जाती है। तभी से ये किस नाम से जाने गए? राजा राम मोहन राय, नहीं तो राम मोहन राय के नाम से जाने जाते थे। तो इंग्लैंड जाते हैं अकबर द्वितीय के सिलसिले में, ये कहाँ पर पहुँचते हैं? इंग्लैंड जाते हैं। और इन्होंने इन्हें क्या दिया? अकबर द्वितीय ने इन्हें राजा की उपाधि दी थी। उपाधि दी थी, किसने दिया था? अकबर द्वितीय ने। और यहीं पर 1833 ईस्वी में, यहीं पर यानी 1833 ईस्वी में ब्रिस्टल इंग्लैंड में, ब्रिस्टल इंग्लैंड में इनकी क्या हो जाती है? इंग्लैंड में इनकी मृत्यु हो जाती है। इनकी क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। ये भी आपका प्रश्न पूछा जाता है कि इनकी मृत्यु हो गई 1833 ईस्वी में। इंग्लैंड कब गए? 1830 में। किसके मुकदमे या सिलसिले में? अकबर द्वितीय। राजा की उपाधि इनको किसने दिया? अकबर द्वितीय ने दिया। आगे हम देखते हैं, जब ये एक प्रश्न यहाँ से उठाता है कि जब ये कहाँ जाने लगे, इंग्लैंड जाने लगे, तो ब्रह्म समाज का कार्यभार किसको सौंप कर गए? तो आगे यहाँ पर हम देख लेते हैं कि यहाँ पर देख लेंगे, ये ब्रह्म समाज का कार्यभार, ब्रह्म समाज का कार्यभार किसको दिए? ब्रह्म समाज का कार्यभार किसको सौंपे थे? तो ये कार्यभार सौंपे थे आपके रामचंद्र विद्या बागीश को। रामचंद्र विद्या बागीश। ध्यान रखना, ये प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि जब राजा राम मोहन राय इंग्लैंड गए तो उस समय ब्रह्म समाज का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो ब्रह्म समाज का नेतृत्व कौन कर रहा था? रामचंद्र विद्या बागीश कर रहे थे। और जब 1833 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद ये आपका नेतृत्व संभालते हैं देवेंद्र नाथ टैगोर। कौन हो जाते हैं? देवेंद्र नाथ टैगोर। तो रामचंद्र विद्या वागीश को ये सौंप कर गए और बाद में इसका कार्यभार किसने देखा? बाद में ये आ जाता है देवेंद्र नाथ टैगोर के हाथ में आ जाता है। तो चलिए यहाँ पर हम देखते हैं देवेंद्र नाथ टैगोर अठारह सौ तिरालीस ईस्वी। अठारह सौ तिरालीस ईस्वी से ब्रह्म समाज किसके हाथों में आ जाता है? देवेंद्र नाथ टैगोर। ये वही देवेंद्र नाथ टैगोर हैं जिन्होंने तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की। ये भी बहुत आपसे पूछा जाता है, तत्वबोधिनी सभा। तत्वबोधिनी सभा आपकी अगर पूछा जाए अठारह सौ उनतालीस ईस्वी और अठारह सौ उनतालीस ईस्वी और इसके कौन हैं? देवेंद्र नाथ टैगोर। देवेंद्र नाथ आपके क्या हो गए? टैगोर हो गए। तो चलिए भाई, देवेंद्र यहाँ से थोड़ा सा यहाँ पर है देवेंद्र आपका, ये जो देवेंद्र नाम हो रहा है थोड़ा सा भाई मिस हुआ। द्वारका नाथ यहाँ पर क्या होंगे? टैगोर होंगे। आइए देख लेते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। ये आपके क्या हो गए? द्वारकानाथ टैगोर। द्वारिका नाथ टैगोर, द्वारकानाथ टैगोर। ये आपके नाम ऐसे मिलते जुलते हैं। ये आपके हो गए द्वारकानाथ, ध्यान रखिएगा इनको, द्वारकानाथ टैगोर हो गए। तो द्वारकानाथ टैगोर के हाथ में क्या हो जाता है? ये आपकी ब्रह्म समाज की कमान आ जाती है। किसके हाथ आती है? द्वारकानाथ टैगोर। अब आगे हम इसी प्रकार से देखते हैं कि जैसे द्वारकानाथ टैगोर के हाथ में जब आती है, हाथ में आती है, तो और उसके बाद द्वारकानाथ के बाद आपके होते हैं कौन? दोनों, देखिए दो नाम यहाँ पर थे तो दोनों को आपको यहाँ बताना ज़रूरी था। तो जैसे आप द्वारकानाथ द्वारकानाथ के बाद आपके किसके हाथ में आएगी ये? देवेंद्र नाथ टैगोर। दोनों आप जानते रहिएगा, देवेंद्र नाथ टैगोर। ये हो गया आपका। यानी कि फिर से आप जान लीजिए, जब राजा राम मोहन राय इंग्लैंड जाते हैं तो ये ब्रह्म समाज की कमान किसको सौंपते हैं? रामचंद्र विद्यावागीश को। और मृत्यु के बाद ये किसके हाथ कमान आती है? द्वारकानाथ टैगोर के। फिर उसके बाद ये तिरालीस में किसके हाथ आ जाती है? देवेंद्र नाथ देवेंद्र नाथ टैगोर के हाथ में आ जाती है। अब आगे यहाँ पर होता क्या है? आगे हम चलते हैं, यहाँ पर आपका सब हो गया है, आगे बढ़ते हैं। आगे जो ये है आपका अठारह की ये बात है, फिर अठारह के बाद आता अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में ब्रह्म समाज में एक बार फूट पड़ती है। ब्रह्म समाज में एक बार क्या होती है? फूट पड़ती है, क्योंकि इस समय आपका देवेंद्र नाथ टैगोर देवेंद्र नाथ टैगोर और आपके कौन हो गए? केशव चंद्र सेन। केशव चंद्र सेन के मध्य आपका क्या होता है? विवाद होता है। के मध्य आपका क्या हो जाता है? के मध्य विवाद होता है। और जब विवाद होता है तो ब्रह्म समाज अठारह सौ अठारह सौ छाछठ ईस्वी में दो भाग में बढ़ जाता है। कितने भाग में बढ़ जाता है भाई? दो भाग में। यहाँ पर दो भाग बना लिए, दो भाग में बढ़ जाता है। तो ये जब दो भाग में बढ़ता है तो एक है आपका भारतीय ब्रह्म समाज कह सकते हैं, या इसी को हम कहते हैं भारतवर्षी ब्रह्म समाज। भारतवर्षीय ब्रह्म समाज, यानी जो भारतवर्षीय ब्रह्म समाज, और इसके आपके होते हैं केशव चंद्र सेन हो गए, केशव चंद्र सेन प्रमुख हो गए। अब अगला है ये जो आपका बचा एक और दूसरी शाखा जो आपकी बनी बची, इसे हम कहेंगे आदि ब्रह्म समाज। आदि ब्रह्म समाज। और आदि ब्रह्म समाज का नेतृत्व कौन करते रहे? देवेंद्रनाथ टैगोर। देवेंद्रनाथ टैगोर। यहाँ से भी प्रश्न सभी आपसे पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा कि जब अठारह ईस्वी में विवाद होता है और छाछठ में विभाजित होता है दो भाग में, तो जो ब्रह्म समाज मूल था, क्योंकि देवेंद्रनाथ टैगोर ने केशव चंद्र सेन को बर्खास्त करते हैं और इस समय फिर केशव चंद्र सेन ने एक अलग ब्रह्म समाज की स्थापना किया, जिसे क्या कहेंगे? भारतवर्षी या भारतीय ब्रह्म समाज। और जो मूल ब्रह्म समाज था वो किस नाम से जाना गया? आदि ब्रह्म समाज के नाम से जाना गया। क्लियर हुए कि जो पहले से ब्रह्म समाज चला रहा था, वो किस नाम से जाना गया? आदि ब्रह्म समाज से। और जो केशव चंद्र सेन ने जिस नेतृत्व में जो बना, वो आपका भारतीय ब्रह्म समाज या भारतवर्षी ब्रह्म समाज के नाम से, भारतवर्षी ब्रह्म समाज यहाँ पर होगा। भारतवर्षी ब्रह्म समाज के नाम से ये क्या हुआ? जाना गया। तो चलिए भाई, भारतवर्षी ब्रह्म समाज आपका हो गया ये। अब इसी समय आपका एक अठारह सौ बहत्तर ईस्वी नेटिव मैरिज एक्ट, ब्रह्म विवाह एक्ट पारित कराने में केशव चंद्र सेन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अठारह सौ बहत्तर ईस्वी ब्रह्म विवाह एक्ट विवाह एक्ट आपका पारित हुआ, जिसमें लड़कियों की आयु निर्धारित की गई और साथ ही साथ, और साथ ही साथ ये भी आपका बताया गया कि जो योग्य व्यक्ति हो, पढ़ा लिखा व्यक्ति हो, ऐसे ही ब्रह्म विवाह का मतलब पिता अपने कन्या को योग्य वर्ग को क्या करे, सौंपे। और इस प्रकार चूंकि बाल विवाह का विरोध किया गया तो बाल विवाह भी न हो, इस तरह का प्रावधान इसमें किया गया था अठारह सौ बहत्तर ईस्वी। लेकिन केशव चंद्र सेन इस इसको पारित कराने में भूमिका किसकी थी? केशव चंद्र सेन की। लेकिन गलती फिर कौन करते हैं? केशव चंद्र सेन ही करते हैं। केशव चंद्र सेन, केशव चंद्र सेन अपनी पुत्री का विवाह, अपनी पुत्री बारह वर्ष, बारह वर्ष अपनी पुत्री का विवाह कूच बिहार के राजा के साथ कर देते हैं। कूच बिहार के क्या करते हैं? के राजा के साथ करते हैं। अपनी कम उम्र की पुत्री का विवाह किससे कर देते हैं? कूच बिहार के राजा के साथ करते हैं। और जब कूच बिहार के राजा के साथ करते हैं और ये घटना होती है अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी की, तब केशव चंद्र से जुड़े हुए ब्रह्म समाज यानी भारतवर्षी ब्रह्म समाज से जुड़े हुए लोग इनसे अलग होते हैं और अलग होकर एक अलग ब्रह्म समाज बना लेते हैं, जिसे कहते हैं साधारण ब्रह्म समाज। क्या बोलते हैं इसे? साधारण ब्रह्म समाज। तो एक और आपका ब्रह्म समाज में फूट पड़ गई, जिसे क्या कहते हैं? साधारण ब्रह्म समाज। कब? 1878 ईस्वी में साधारण ब्रह्म समाज नाम से एक और ब्रह्म समाज की क्या हो गई? स्थापना हो गई। एक और ब्रह्म समाज की स्थापना, यानी ब्रह्म समाज में फिर आपकी फूट पड़ गई, ब्रह्म समाज की स्थापना होती है।
की स्थापना होती है। बात समझे भाई कि ब्रह्म समाज की यहाँ पर क्या हो गई? स्थापना हुई। और इस ब्रह्म समाज में आपके जुड़े हैं शिवनाथ शिवनाथ शास्त्री और आनंद मोहन बोस। यहाँ पर कौन है? शिवनाथ शास्त्री शिवनाथ शास्त्री और आनंद मोहन बोस। आनंद मोहन बोस हो गए। तो ये आपके हो गए साधारण ब्रह्म समाज। ये था ब्रह्म समाज की एक कहानी। इस प्रकार से ये आपका हुआ। पहली बार फूट पड़ती है अठारह ईस्वी में और दो आपके बनते हैं, एक आदि ब्रह्म समाज और एक आपका भारतवर्षीय ब्रह्म समाज या भारतीय ब्रह्म समाज केशव चंद्र सेन के नेतृत्व में। फिर अठहत्तर में इसमें दोबारा फूट पड़ती है और 1878 में दूसरी बार यहाँ पर क्या होती है, दूसरी बार फूट पड़ती है। और इस समय कारण आपको बताया गया है कि दूसरी बार जब फूट पड़ती है तो इसका कारण आपका क्या हुआ, इसका कारण हुआ कूच बिहार के राजा के साथ केशव चंद्र सेन का अपनी पुत्री का विवाह करना और इसी कारण से एक नया ब्रह्म समाज बना जिसे साधारण ब्रह्म समाज के नाम से जाना गया। ये है आपका राजा राम मोहन राय की भूमिका, ये है आपका ब्रह्म समाज। और इस प्रकार से कहा जाता है कि ब्रह्म समाज ब्रह्म समाज भारत का भारत का पहला मिशनरी आंदोलन था। पहला मिशनरी क्या था? आंदोलन था, आंदोलन था। और राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय पहले मिशनरी हैं। राम मोहन राय क्या हैं? पहले मिशनरी हैं। राजा राम मोहन राय पहले क्या बने? मिशनरी बने। तो इस प्रकार से इन्होंने भारतीय समाज पहले मिशनरी बने और इस प्रकार से इन्होंने भारतीय समाज को आगे बढ़ाने का प्रयास किया, विश्व की सभ्यताओं से एक समान लाने का क्या किया? प्रयास किया। भारत में व्याप्त सती प्रथा, बाल विवाह और मूर्ति पूजा आदि का इन्होंने क्या किया? विरोध किया और भारतीय समाज को विश्व के सभ्यता या समाज के सामने ला करके खड़ा कर दिया। यही है राजा राम मोहन राय का। चलिए इसी प्रकार से आज हम देख लिए राजा राम मोहन राय को और साथ ही साथ कुछ अन्य केशव चंद्र सेन से भी जुड़ी हुई एक आध और आपके संगठन हैं जो आपसे बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे आपका एक है वेद समाज। अगला आपका क्या है? वेद समाज।
वेद समाज हम जान लेते हैं। स्थापना, वेद समाज की स्थापना आपकी कब हुई? स्थापना आपकी हुई अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में। वेद समाज की स्थापना कब होती है? अठारह सौ चौंसठ ईस्वी। स्थान यहाँ पर, यानी किस स्थान कहाँ पर हुआ ये? ये आपका हुआ मद्रास में। स्थान कहाँ है? मद्रास में। संस्थापक इसके कौन हैं? संस्थापक संस्थापक हैं के श्रीधरालु नायडू, के श्रीधरालु नायडू हैं। इसके क्या हैं आपके? संस्थापक हैं। और प्रेरणा किससे मिली? प्रेरणा इसको किसने दिया? प्रेरणा दिया था केशव चंद्र सेन ने। केशव चंद्र सेन, यानी केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से वेद समाज की आपकी क्या होती है? स्थापना होती है। स्थापना कब हुई? अठारह ईस्वी में। स्थान कहाँ पर? मद्रास में। संस्थापक इसके के श्रीधरालु नायडू हैं। प्रेरणा प्रेरित किसने किया? केशव चंद्र सेन ने। और इसी को दक्षिण भारत का, इसी को दक्षिण भारत का क्या कहते हैं? दक्षिण भारत का ब्रह्म समाज कहा जाता है। दक्षिण भारत का इसे क्या कहते हैं? ब्रह्म समाज के नाम से जाना जाता है। दक्षिण भारत का ब्रह्म समाज नाम से जाना जाता है। कौन सा समाज है आपका? वेद समाज है। तो वेद समाज को दक्षिण भारत का क्या कहते हैं? ब्रह्म समाज कहते हैं। स्थापना कब हुई? चौसठ में हुई। आगे इसी प्रकार से अगला एक है आपका प्रार्थना। अगला आपका कौन सा होगा भाई? आपका प्रार्थना समाज। प्रार्थना समाज भी देख लेते हैं यहीं पर। प्रार्थना समाज, ये दो आपके बहुत महत्वपूर्ण आपसे पूछे जाते हैं। प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज आपका है अठारह सौ सड़सठ ईस्वी। प्रार्थना समाज आपका कहाँ स्थापित होता है भाई? अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में स्थापित हुआ। यानी स्थापना आपकी कब हुई इसकी? तो स्थापना की बात किया जाए अठारह सौ सड़सठ ईस्वी हो गई। स्थान आपका क्या हो गया? स्थान आपका हो गया पुणे महाराष्ट्र। पुणे आपका कहाँ? महाराष्ट्र। पुणे महाराष्ट्र में। संस्थापक इसके कौन हो गए? संस्थापक आपके हो गए आत्माराम पांडुरंग। आत्मा, आत्माराम पांडु, पांडुरंग आपके इसके क्या हो गए? संस्थापक। बाद में इससे जुड़ते हैं, बाद में जुड़े कौन? बाद में जुड़े, स्थापना के बाद जुड़े कौन? जुड़े इससे M G Ranade, M G Ranade, M G Ranade, M G Ranade, Mahadev Govind Ranade इनका पूरा नाम है, महादेव गोविंद रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे इनका क्या है? पूरा नाम है। बाद में इनसे जुड़े। तब से ये आपका प्रार्थना समाज लोकप्रिय हुआ, लोकप्रिय हो गया। तब से, जब से एम जी रानाडे इससे जुड़े, तब से ये क्या हो गया? लोकप्रिय हुआ। और एम जी रानाडे को, एम जी रानाडे को, एम जी रानाडे को क्या कहते हैं? महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। महाराष्ट्र का क्या कहते हैं? महाराष्ट्र का सुकरात कहते हैं, सुकरात कहते हैं। और ये जो हैं गोपाल कृष्ण गोखले के, गोपाल कृष्ण गोखले के गोखले के क्या हैं? गुरु हैं। राजनीतिक ये आपके क्या हैं? गुरु हैं। राजनीतिक गुरु हैं, राजनीतिक गुरु हैं। कौन आपके हो गए? एम जी रानाडे। किसके गुरु? गोपाल कृष्ण गोखले। और गोपाल कृष्ण गोखले किसके राजनीतिक गुरु? महात्मा गांधी के। तो इस प्रकार से दोनों आप जानते रहिए। एम जी रानाडे किसके आध्यात्म गुरु बने? गोपाल कृष्ण गोखले के। और गोपाल कृष्ण गोखले किसके गुरु थे? ये महात्मा गांधी के थे। तो ये हो गया प्रार्थना समाज और एक आपका हो गया वेद समाज। तो ये था आपका। इसी प्रकार से हम आगे कल देखेंगे महाराष्ट्र में धार्मिक सुधार आंदोलन और आगे की बात कल करते हैं। यदि आपको भाई पसंद आया हो और अधिक से अधिक मित्रों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। फिर हम कल इसी समय पर उपस्थित होंगे। नमस्कार।